जो फल आपको सिर्फ पौधों पर उगता नजर आता था, उसी के पेड़ भी लगना शुरू हो चुके हैं। मैं बात कर रही हूँ इस टमाटर के पेड़ की। जरा ध्यान से देखें, ये आपके सामने पेड़ है और पेड़ के ऊपर आपको लाल लाल जो नजर आ रहा होगा, देखकर ऐसा लग रहा होगा कि सेब है, लेकिन ये टमाटर है। थोड़ा पास से भी आपको दिखा देते हैं कि ये मेरे हाथ में है और ये टमाटर है। टमाटर कुछ अलग किस्म के हैं और ये इसी बात से साबित हो जाता है कि ये पौधे पर नहीं उगे हैं, बल्कि ये पेड़ पर उगे हैं। मैं इस समय डोडा में हूँ और डोडा में मुगल मार्केट के इलाके में ये टमाटर के पेड़ लगाए गए हैं। जिन्होंने ये पेड़ लगाए हैं उनसे भी बात करेंगे, लेकिन फिलहाल हैरानी इस बात पर होती है कि किसानी बदल रही है, अलग अलग इनोवेशंस हो रही हैं, फसलों की, सब्जियों की, फलों की हाइब्रिड क्रॉप्स आ रही हैं और उससे जो चीज़ पहले असंभव होती थी वो भी अब संभव होती नज़र आ रही है। इस पेड़ की अभी तो आप जितनी हाइट देख रहे हैं, अक्सर उतनी हाइट के आपको पेड़ नज़र नहीं आते और ये टमाटर आप देख सकते हैं, आम टमाटर की तरह नज़र आ रहा है, लेकिन ये भी अभी पूरी तरीके से नहीं पका है, इसे भी अभी पकना बाकी है। बाकी भी जो टमाटर इस पेड़ के ऊपर लगे हुए हैं, अभी ये हरे रंग के हैं क्योंकि अभी कच्चे हैं। जब ये पक जाएंगे तो ये बिल्कुल आम टमाटर की तरह दिखना शुरू हो जाएंगे। लेकिन इन टमाटरों की भी कुछ अलग खासियतें हैं जिसकी वजह से ये पेड़ यहाँ पर लगाए गए हैं। जिन्होंने पेड़ लगाया है उन्हीं से बात करते हैं। फिलहाल आप टमाटर के इस पेड़ का नज़ारा लें। अंकल, आपका नाम?
मोहम्मद शफी।
शफी साहब, मुझे ये बताएं कि टमाटर तो पौधों पर उगता है, ये टमाटर का पेड़ आपने कैसे उगाया?
ये सिस्टर ऐसा है कि मैंने ये असल में रियासी से बीज लाया है। मैं इस चीज़ का शौकीन हूँ कि जो चीज़ नहीं होगी, नज़र आ गई तो मैं उसके पीछे पड़ जाता हूँ। मैंने वहाँ से बीज लाया, एक साल नहीं, दूसरे साल नहीं, तीसरे साल मैंने उगाया इसको। उगाने के बाद इसके कम से कम 14 पेड़ लग गए।
अच्छा।
ज़्यादा लगने नहीं लगे। 14 पेड़ मैंने इन सब लड़कियों को दे दिए। मैंने कहा ये सबको लगने चाहिए।
सभी अपनी बहनों में, रिश्तेदारों में बांट दिए।
हाँ, रिश्तेदारों में बांट दिया और इन लड़कियों को कहा कि तुम अपने पेड़ से इसको आगे बढ़ाना, ताकि ये जो हमारे पास अभी 80 रुपये किलो टमाटर है, वो हमें एक या दो टमाटर डालकर इससे हम गुजारा कर रहे हैं। हमने 80 रुपये या 60 रुपये टमाटर नहीं खरीदा।
आपने तब से टमाटर खरीदना ही बंद कर दिया, जैसे पेड़।
हाँ, हाँ, हाँ।
मुझे बताइए, इसमें खासियत क्या है इस टमाटर की?
खासियत इसमें यह है कि एक लगता है ये कम, दूसरा जैसे टमाटर है वैसा ही है ये। जैसे दुकान का टमाटर है वैसा ही टमाटर है, लेकिन है दरख्त पर।
वैसा ही है। अच्छा।
इसका अभी पेड़ कम है क्योंकि मैंने ये अभी कोई 1.5 साल का दरख्त है। अब इसका दरख्त ऐसा है कि ये चढ़ कर उतारने हैं।
लंबाई और हो जाएगी इसकी जब ये उगेगा।
हाँ, हाँ, जब उगेगा ये लंबा हो जाएगा। और इस पर अभी तक कम से कम अभी तक इस पर छः सात आठ किलो टमाटर इन्होंने उतार कर खा लिए।
अच्छा, इसके स्वाद में क्या कोई फर्क होता है इस टमाटर में और आम टमाटर में?
हाँ। बिल्कुल सेम है ये, टमाटर सेम है।
अच्छा,
हाँ सिर्फ़ यही है कि ये कम लगता है सब्ज़ी।
कम कैसे लगता है? मतलब कि अगर आपने सब्जी बनानी है तो आम टमाटर आप कितना डालेंगे और ये टमाटर कितना डालना पड़ेगा?
जहाँ हम तीन सौ, चार सौ ग्राम टमाटर डालेंगे, वहाँ हम दो टमाटर डालते हैं इसके।
हम्म, अच्छा,
हाँ तो स्वाद एक ही है।
खटास उतनी हो जाती है?
बराबर बराबर हो जाए, बराबर बराबर बराबर, उससे भी जायका अच्छा हो जाता है।
बिल्कुल बराबर, और ज्यादा अच्छा होता है।
हाँ।
तो क्या कुछ अलग नाम है इन टमाटरों का? कोई बीज लेने जाएगा तो क्या बोलेगा ये कौन से टमाटर है?
अब ऐसा है कि मैंने जहाँ से लाया था, मैंने पूछा ये क्या है? इनने कहा टमाटर, मैंने कहा ये क्या है? कहता ये चाइनीज़ टमाटर है।
अच्छा।
अब उन्होंने मुझे चाइनीज़ टमाटर के नाम से दिया, मैंने कहा मैं ले लूँगा, कहता ले लो। उनने थोड़े से टमाटर मुझे दिए तो मैंने लालच के मारे उनको रखा और बीज रख लिया मैंने।
अच्छा,
तो मैंने शौक के मारे कि मैं इसकी पनीरी लगाऊँगा, पनीरी कैसे लगेगी? तो फिर मैं सब रिश्तेदारों में, सब लोगों में इसको बांट दूँगा।
हम्म।
और फिर मैं, मैंने इनको दो दरख्त दिए लगे हुए। तो इनको कहा कि जब इस पर फल लगेंगे, आप भी आप भी आगे दे देना, उनको बताना कि ये लगा लो।
इस टमाटर का जानना चाहूंगी कि ये पूरे साल इस पेड़ पर लगे रहते हैं या कुछ कुछ सीजन में ही लगते हैं?
लगे रहते हैं। नहीं नहीं, लगे रहते हैं, लगे रहते हैं।
पूरे साल।
हाँ।
तो खा, तोड़ते कब है? पकने में कितना समय लगता है?
पकड़े में इसको बस अब नहीं लगेगा टाइम। पहले ये छोटा दरख्त था ना, अब इसमें कोई टाइम नहीं है। अभी ये खा रहे हैं और ये मेरे ख्याल में एक महीने में ये पकने बड़े बड़े जो है पकने शुरू हो जाएँगे और आगे जो है इसकी टहनियाँ हैं तो टहनियों पर और लगने शुरू हो गए हैं।
कितनी ऊंचाई इसकी पेड़ की अभी हो जाएगी जितनी अभी आम देखने को मिल रही है कि अभी कुछ ऊंचाई तो हो, दस बारह फुट तो हो जाएगा ये।
तकरीबन दस बारह फुट। हाँ और इस पर चढ़ने के काबिल हो जाए, जहाँ से मैंने लाया ना, ये चढ़ कर दिया उन्होंने।
अच्छा, इस पेड़ पर चढ़ भी पाएंगे।
हाँ ऊपर। हाँ चढ़ भी पाएँगे।
तो साइज जो इस टमाटर का ये जितना है इतना ही रहेगा या इससे भी बड़ा हो जाता है?
यही है यही है, यही हाँ यही साइज़ है।
यही साइज रहता है। तो कोई ये टमाटर बेचते भी हैं या फिर सिर्फ अपने ही खाने के लिए रखा है?
नहीं नहीं, अभी अभी देखें ना, अपना ही गुजारा और हम दे रहे हैं बतौर बीज के कोई इसका कोई इसको टमाटर को पसंद करे और इसको उगाए तो ये भी नाम रोशन हो जाएगा कि देखो इन्होंने लाया और लगाया।
कुछ लोगों को मालूम चला इसके बारे में, आसपास के आए आपके पास लोग बीज लेने के लिए कि हम भी लगाएंगे?
बहुत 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 लोग हाँ हमसे हमारे घर आए, फिर इन लड़कियों को हमने दे दिया, ले रहे हैं, अभी भी इनसे मांग रहे हैं कि हमें दे दो, हमने लगाने हैं।
बहुत लोग आए। कुछ खास देख रेख करनी पड़ती है इसकी या जिस तरीके से आम टमाटर के पौधे की करते हैं वैसे इसकी भी करनी?
कुछ नहीं कुछ नहीं, ये लगाना है तो बस इसको पानी वगैरह देना है, कुछ नहीं है।
कोई खाद नहीं चाहिए, कोई केमिकल नहीं चाहिए, कोई कुछ नहीं चाहिए।
ना, नहीं नहीं, ना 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 ना, कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ लगता है वह लगाना और इसको यही है पानी वगैरह देना है, बढ़ जाता है ये। तो बढ़ने के बाद इस पर टमाटर खुद लगने शुरू हो जाते हैं।
आप बताएं कि इतने ही पेड़ अब आप लगाएंगे, अभी आप सोच रहे हैं कि इसी तरीके के और भी पेड़ आप लगाएं?
और भी, और भी लगाएंगे, अपने लड़कों को देंगे, अपने रिश्तेदारों को देंगे, अपने आस पड़ोस में जितने हमारे हिंदू भाई हैं, जितने बाकी हैं, इन सबको मैं इलाके में बांट दूंगा।
कोई बेचने का प्रोग्राम नहीं बनाया? क्योंकि आजकल तो टमाटर आपको पता है कितने महंगे बिक रहे हैं, तो ये तो खास टमाटर है, देसी टमाटर है, ये तो और महंगे बिक।
हमें खुद पूरे नहीं हो रहे हैं, तो अगर जब पूरे होंगे फिर तो बेचेंगे, लेकिन तब तक नहीं।
तब तक नहीं।
हाँ, पहले बीज है ना, हाँ, अभी डेढ़ साल में मसा ये पौधा हुआ है, मैंने लाया, बड़ी गिफ्ट से लाया है, तो बड़े मुश्किल से तैयार किया है और अब हम खुद खाएंगे पहले।
अभी पहले बीज बांटने का काम।
हाँ, अगर ऐसे कोई लाइव करेगा कि हम खाएंगे, हम दे देंगे।
मुझे पता है सरकार बहुत सारी स्कीम्स चला रही है और इसी तरीके के जो आप काम करते हैं कि अलग अलग फसलें उगा रहे हैं, ये एग्जॉटिक वेजिटेबल्स उगा रहे हैं, अलग तरीके की कोई आप पैदाइश कर रहे हैं, तो उसको लेकर सरकार भी कहती है कि हम आपकी मदद करते हैं, आप इसे बड़े लेवल पर उगाएं, बड़े पैमाने पर उगाएं। ऐसी कोई स्कीम आप तक पहुंची, आप चाहते हैं कि सरकार की आपकी कोई मदद की जाए ताकि इसे और बड़े लेवल पर जो है उगाया जा सके?
नहीं, सरकार को हमने कोई डिमांड नहीं की कि हमारी मदद करें। हमने सिर्फ अपने आप से ही इसको मदद ये की कि बीज लाया, पौधे उगाए और आगे भी हमने लोगों को कहा कि उगाओ उगाओ, तो इसका कोई हम बीज कीमत से नहीं दे रहे हैं। हम कहते हैं कि हमारे पास अब पनीरी होगी, हमने लगानी है, बीज भी है, तो जितने पौधे होंगे मैं उतने लोगों को दे दूंगा।
खाली ये टमाटर ही उगाए हैं आपने यहाँ पे या और भी अलग अलग तरीके की फसल उगाई है?
प्याज, ये प्याज है, प्याज लगाया है, प्याज भी वो लगाया हमने, वो बाहर का बड़ा प्याज, हाँ वो लगाया, अभी अभी पनीरी लगाई है हमने, तो वो ऐसे खेत में लगा दिए।
अच्छा।
अभी भी यहाँ की तैयारी है, यहाँ भी हम कोई और और चीज़ लगा देंगे, इसमें कोई सब्ज़ी की लगाएंगे। अभी जैसे हमारे घिया है, तो घिया हमारे वहाँ लोग हज़ारों की तादाद में लोग ऐसे हमारे पूछने के बगैर ही ले जाते हैं।
अच्छा।
अभी भी वहाँ क्विंटलों घिया ऐसे पड़ा है।
कोई दिक्कत आती है कि अगर यहाँ पे पानी की कोई कमी हो या किसी चीज़ की कोई परेशानी है उगाने में?
हमने, हमें नहीं समझी, हमने ये पानी है ना इधर, इसी से हमने गुजारा किया।
कोई दिक्कत नहीं आती।
नहीं।
देख लिया आपने कि Doda में मुगल मार्केट में किस तरीके से ये फसलें, ये फ्रूट, ये स्पेशल वेजिटेबल्स उगाई जा रही हैं। एग्जॉटिक वेजिटेबल्स और फ्रूट्स की मार्केट बहुत बड़ी है और लोग भी जब देखते हैं कि कुछ नया हो रहा है तो खींचे चले आते हैं। उसी तरीके से Doda में ये चाइनीज़ टमाटर, इनका कहना है ये चाइनीज़ टमाटर उगाने का काम यहाँ पर किसान कर रहे हैं और टमाटर भी वो जो पौधे पर नहीं बल्कि पेड़ पर उगता है। अभी इनका ये कहना है कि ये पेड़ की हाइट अभी थोड़ी छोटी है क्योंकि अभी अभी पेड़ उगे हैं, लेकिन जब ये बड़ा हो जाएगा तो इन्होंने मुझे बताया कि ये जो सामने आप पेड़ देख रहे हैं, इतनी हाइट तक ये पेड़ पहुंच जाएगा और फिर टमाटर आपको इस पेड़ पर चढ़कर उतारने पड़ेंगे। ये टमाटर भी आप मेरे हाथ में देख सकते हैं कि ये टमाटर का साइज़ भी नॉर्मल टमाटर के जैसा ही है और टेस्ट इनका ये कहना है कि खटास इसमें ज़्यादा है, जहाँ आपको नॉर्मल सब्ज़ी में ज़्यादा टमाटर डालने पड़ते हैं, ये एक डेढ़ टमाटर भी अगर आप डालें तो आपका काम बन जाता है। बढ़ती महंगाई है, सब्जियां भी महंगी हो रही हैं, वहीं इन्होंने एक वे आउट निकाल दिया है कि हमारे खाने के लिए हमें बाज़ार से 70 रुपए केजी टमाटर ना खरीदने पड़े, 80 रुपए किलो टमाटर ना खरीदने पड़े, हम खुद ही घर में ये अलग से टमाटर, अनोखे टमाटर उगाते हैं ताकि हमारा काम भी चल जाए। और साथ ही में इन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही कि मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि जितने लोग भी मेरे पास आएँ, उन्हें मैं टमाटर देने के बजाय उन्हें मैं बीज दूं, ताकि वो भी ये टमाटर के पेड़ उगाएं, उनका भी गुजारा चलता रहे और जितने लोग आ रहे हैं मुफ्त में बीज लेकर जा रहे हैं, ताकि एक समय वो भी आए जहाँ पर यहाँ पर हर घर में इस तरीके के टमाटर के पेड़ लगे हों। हर एक जगह की कोई ना कोई एक स्पेशलिटी होती है। क्या पता आने वाले सालों में ये देखने को मिले, अगर सरकार मदद करती है तो वो और जल्दी पॉसिबल हो पाएगा कि Doda के इस मुगल मार्केट को इन चाइनीज़ टमाटरों की वजह से जाना जाएगा।